अगब तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूँ GST में ऐसी कौन सी चीज़ हैं जो सस्ती हो जाएंगी और कौन सी चीज़ हैं जो महंगी हो जाएंगी एक जुलाई से देज भर में GST मतलब की Goods and Service Tax लागू होने वाला है GST बिल लागू होने के बाद कई ऐसे सामाने जो बेहत सस्ते हो जाएंगे रोज मर्रा की कई चीज़ें ऐसी हैं जो काफी सस्ती हो जाएंगी GST यानी Goods and Service Tax इसका मतलब है एक समान पूरे देश में सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा अब तक मैं आपके लिए बताओं अब तक जो है हर चीज़ पर कम से कम 18 टेक्स लगते थे लेकिन अब GST लागू होने के बाद सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा इसे बेचने वाला और खरीदने वाला GST के दायरे में होगा और जितने भी टेक्स है सेल टेक्स सर्विश टेक्स वो सारे टेक्स जो है वो खतम हो जाएंगे और एक जुलाई 27 से सिर्फ और सिर्फ एक ही टेक्स लागू हो जाएगा तो फ्रेंस मैं आपको वो चीज़ें बताऊं जो GST से मुक्ति रखी गई हैं और सस्ती होने वाली हैं यह चीज़ें हमारी रोजमर्रा की चीज़ें हैं इन पर पहले जो 17-18 टेक्स लगते थे वो टेक्स सारे खतम हो जाएंगे और GST भी इन पर नहीं लगेगा यह चीज़ें हैं पुला आठा है मेंदा बेशन अनास दालें फल सबजी दूद दई लसी पनीर पूजा सामेकरी खजूर का गोड नमक बच्चों की किताब कॉपी यह सब चीज़ें काफी सस्ती हो जाएंगी इन पर को भी टेक्स नहीं लगेगा ऐसे ही यहां पर कुछ चीज़ें हैं उनके पहले 12 फिज़ें लगता था वह टेक्स खतम हो जाएगा और सिर्फ 5% टेक्स लगेगा और ऐसे ही स्वास्ति सेवाएं दवाएं जो हैं वह महंगी हो जाएंगी तो मैं आपके लिए बताता हूं जीएश्टी को तीन हिस्तों में रखा गया है 12% टेक्स 18% और 28% टेक्स तो 8% जो टेक्स था वो सस्ता हो जाएगा और यह चीज़ें हमें सस्ती मिलेंगी जैसे कि घी है फूड है बादाम है छत्री मॉबाइल अचार मुरबा चड़नी इन पर 12% टेक्स लगेगा और जिन चीज़ों पर 18% टेक्स लग रहा है यह वह चीज़ें जिन पर पहले कम से कम 32% टेक्स लगता था यह चीज़ें कुछ electronic चीज़ें जैसे computer, printer और बागी चीज़ें शाबून, toothpaste और बालों का तेल जितने भी थे, ice cream और बागी जो सबसे आदर टेक्स रखा गया है वह 28% टेक्स यह चीज़ें कार है, बाइक है, पान, मसाला, बीडी, cigarette, print, makeup यह चीज़े वह सस्ती हो जाएंगी उन पर टेक्स लगता था वह टेक्स खतम हो जाएगा